यहाँ देखिए, मैंने आपको पहले जो वीडियो गई थी उसमें पनीर बनाना बताया था, उसके बाद अब मैं दिखा रही हूँ आपको कि कैसा पनीर बना है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा पनीर बना है, बिल्कुल अच्छे से सेट हो गया है। और घर का पनीर तो आप लोगों को पता ही अच्छा और फ्रेश रहता है। और उसके बाद में यहाँ इसके पीस कट कर लिए थे, देखो एकदम अच्छे हुए ना। और ईसु यहाँ बना रही है चिल्ली पनीर, जो आप लोगों के साथ में रेसिपी शेयर करेगी। पनीर को कट करके धो लिया था, उसके बाद में उसने डाली है मैदा इसमें थोड़ा सा और इसको रख देगी मैरिनेट करने के लिए। और इसमें अभी मसाले भी ऐड करेगी। तो ये है काली मिर्ची पाउडर, क्योंकि इसमें वही नॉर्मली ही मसाले डलेंगे जो जैसे थोड़ा सा नमक, लाल मिर्ची पाउडर और तो एक्स्ट्रा ज़्यादा कुछ नहीं डलेगा। बाकी का तो जो हम बनाएँगे तो उसमें डाल देंगे। चिल्ली पनीर ये ज़्यादातर चाइनीज़ रेसिपी है तो इसमें वैसे मसाले तो जाएँगे नहीं, बस वही है नमक, लाल मिर्ची पाउडर और थोड़ा सा कलर वाली जो ये मिर्ची होती है ये और मैदा और इसमें किसने डाला था काली मिर्ची पाउडर यानी पेपर पाउडर, तो उसको ही सब मिला करके और इसको रख देगी 10 से 20 मिनट के लिए। थोड़ा सा इसमें पानी हल्का सा ही डाला है, देखो ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमें वैसे पतला तो करना नहीं, बस थोड़ा सा ये है कि मैदा पनीर के ऊपर अच्छे से चिपक जाए। और इसको एक दो घंटे, सॉरी एक दो घंटे नहीं, दस से बीस मिनट के लिए ही, क्योंकि एक दो घंटे तो ज़्यादा ही हो जाएगा, नमक पानी भी छोड़ देगा। तो इसको रख देगी ढक के साइड में। उसके बाद में जो और तैयारियां हैं फिर वो करनी है, जैसे कि शिमला मिर्ची चिल्ली पनीर है तो देखो शिमला मिर्ची का तो सेवन जरूर करना है। थोड़ा सा कम लग रहा था उसको तो उसने थोड़ा सा और पानी डाल करके उसके बाद ये देखिए इस तरीके से अच्छे से हो गया है ना। तो अब इसको रख देगी। और सच बताऊं मुझे तो इसकी जो पकौड़ी बनाई थी वो भी अच्छी लग रही थी खाने में, टेस्टी। तो यहाँ पे कटोरी ले ली, उसके लिए देखिए ये बना रही है, जैसे ग्रेवी जो बनाई जाएगी ना उसकी तैयारी कर रही है। तो इसमें डाली है मैदा, इसने अपने हिसाब से डालें आप कितना बना रहे हो, जैसे मेरा इशू का था तो दो ही चम्मच मैदा डालिए, अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो उस हिसाब से क्वांटिटी बढ़ा लीजिए। उसके बाद इसका घोल बनाएंगे, जैसे अच्छे से कहीं लम्स ना रह जाए, इसमें गांठें ना बने। ये घोल बनाने के बाद में इसमें हम डालेंगे विनेगर, सोया सॉस, सिरका डालेंगे और शेजवान चटनी डालेंगे थोड़ा तीखा करने के लिए, और केचप डालेंगे। बाकी की चीज़ें जो अपने हिसाब से, क्योंकि देखिए विनेगर जो रहता है सिरका ये खट्टा करता है, तो अगर आपको ज़्यादा खट्टा पसंद है तो थोड़ा सा एक्स्ट्रा डाल दीजिए, और कम खट्टा पसंद है तो एक चम्मच काफ़ी रहेगा हमारे जितना बना है उस हिसाब से। नहीं तो फिर ये, क्योंकि आपको पता ही विनेगर बहुत खट्टा होता है, फिर ज़्यादा खट्टी चीज़ भी नहीं खानी चाहिए। तो उसके बाद में इसने यहाँ पे इसमें थोड़ा केचप भी डालेगी, क्योंकि खट्टे को थोड़ा सा मीठा भी करना है, खट्टा मीठा सा रहेगा, तो उस हिसाब से ये घोल बन के हो जाएगा तैयार। तो यहाँ पे देखिए इतना ही एक चम्मच ही खाली डाला है इसने, ये सॉस डाल दिया, सारा मिक्स करके उसके बाद में रख देगी साइड, रख देगी साइड में, क्योंकि ईशू बना रही ना बताने में, इसलिए मैं आप लोगों को कंफ्यूज हो जाती हूँ। और उसके बाद यहाँ देखिए एक फ्राई पैन चढ़ा दिया है, ऑयल गर्म हो गया। उसके बाद में जो पनीर मैरिनेट करने के लिए रखा था उसको हमें फ्राई करना है। तो ये सारा पनीर इसमें डाल दिया है। उसके बाद में धीरे धीरे हिलाते हिलाते इसको गोल्डन ब्राउन होने तक देखिए फ्राई करेंगे। उसके बाद में निकाल देंगे बाहर। और सच बताऊं मुझे तो इसमें, क्योंकि ये मसाले तो डले ही थे, इस तरीके से पकौड़ी बनाते हैं ना पनीर वाली, वो भी अच्छी लगती है टेस्टी। आप सब्जी वगैरह मत बनाओ, इस तरीके से खाओ, वो भी अच्छा लगता है। तो फटाफट कर लेंगे तैयारी।
यहाँ एक कढ़ाई में तेल चढ़ा दिया था, उसमें जो फ्राई किया था ना, उसमें से ही तेल ले लिया है और उसके बाद में अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। भुनने के बाद में प्याज को इस तरीके से थोड़ा होता है ना मोटा कट करके उसके बाद उसमें से निकाल के ऐसे क्यूब्स की तरह तो इसको हल्का सा इसमें फ्राई करेंगे, ज़्यादा नहीं करना है। और उसके बाद में शिमला मिर्च को भी ऐसे मोटा मोटा ही थोड़ा करना है, क्यूब्स में कट करना है। लाल मिर्च, ये सॉरी हरी मिर्ची लंबी लंबी कट करके डाल दी है। इनको ज़्यादा नहीं भूनना है, हमें खाली इनका कच्चापन निकालना है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ऐसे ना कच्चा कच्चा सा ही अच्छा लगता है, ऐसा नहीं है बहुत ज़्यादा। जो मसाले डाल करके पानी तैयार करके रखा था उसको डाल दिया है थोड़ा सा और, क्योंकि ये थोड़ा सूखा वही बनता है, लेकिन हल्का सा हमने ग्रेवी वाला बनाया था क्योंकि मुझे नहीं पसंद आता है सूखा, आप अपने हिसाब से बना लीजिए। तो इसने हल्का सा पानी और डाल दिया था और उसके बाद में नमक अपने स्वाद अनुसार डालें कि कितना आपको नमक चाहिए और इसको हम पकाएँगे पाँच से दस मिनट के लिए और उसके बाद में हमारा चिल्ली पनीर बन के हो जाएगा रेडी। तो वो सब पकने के बाद में यहाँ डाल दिया था पनीर। तो ये देखिए कैसा लग रहा है, ईशू ने बनाया, I hope के पसंद आया होगा, तो आप लोग ज़रूर ट्राई करना। उसके बाद हम गए थे चाची जी से मिलने के लिए पुलिस लाइन, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैं चाची आरती पूरी पुलिस लाइन सच बताओ इस तरीके से सजी थी। मैंने पहली बार हमारे आसपास इतना नहीं मतलब लाइटें लगी जितनी पुलिस लाइन के अंदर हैं। आप देख सकते हैं पुलिस लाइन के क्वार्टर हैं ये, जहाँ पे कितनी लाइट है, बहुत सुंदर भी लग रहा था, बहुत अच्छा लग रहा था। तो ईशू ने थोड़ा सा घुमा घुमा के सबका दिखाया है। और चाची जी के यहाँ दरवाजे पे ये ब्लू कलर की लग रही थी, जिससे कि यहाँ पे सारा ये ब्लू ब्लू दिखाई दे रहा है। उसके बाद में घर आ गए थे तो ये है मतलब तस्वीर इसके पापा की फ़ोटो है, मैं लेकर के आई थी माला, तो वही चेंज कर रही थी। मैं हर साल मतलब दीपावली पे नई माला लेके आती हूँ और जो चेंज कर देती हूँ, बड़ा ख़राब सा लगता है, मगर ये काम बस वही है देखिए करना पड़ता है। तो इनकी माला की फ़ोटो चेंज कर रही थी मैं यहाँ पे सेट करके और बस वो मैंने यहाँ पे लगा दी है, क्योंकि कहते हैं ना कि त्यौहार वगैरह पे अपने इन सब का भी करना चाहिए, तो इनकी मैंने तैयार करके चेंज कर दी माला।
हेलो एवरीवन, राधे राधे, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब अच्छे होंगे और स्वस्थ होंगे। आप सभी का स्वागत है आपके चैनल Kusum Family vlog में। और आज है दीपावली, यानी कि बड़ी दीपावली, तो आप सभी को दीपावली की ढेर सारी शुभकामनाएँ। भगवान आपको लक्ष्मी माता ठीक रखे, स्वस्थ रखे। तो देखिए सुबह का टाइम हो रहा है, सवा आठ बज रहे हैं अभी। सवा आठ बजे मैं हो गई हूँ बिल्कुल रेडी इस टाइम पे। ऐसे तो अभी दुपट्टा डाला है, बाद में <laughs> स्टॉल डालूँगी क्योंकि ठंड भी बहुत हो रही है। बाहर बालकनी में निकल के देखा है, बहुत ठंडी ठंडी हवा चल रही है। और मैं आप जा रही हूँ आज मायके, और सुबह का काम जितना था सब मैंने फिनिश कर दिया है। खीर बनाई है क्योंकि आज अमावस्या है, अमावस्या को तो मैं वैसे ही खीर बनाती हूँ, खाना वगैरह, और इनका भी खाना निकालती हूँ। तो सारा कर दिया, सब्जी पूड़ी सारा काम मैंने फिनिश कर दिया है। पूजा भी कर दी है, लड्डू गोपाल नहवा के नए नए कपड़े पहना दिए, बाबू बना दिए उनको भी।
और उसके बाद हो गई है रेडी और अभी यहाँ से मुझे पुलिस लाइन जाना, उसके बाद जाना है मायके। तो आप सब लोग भी चलिए मेरे साथ मेरे मायके। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने अभी मेरे मायका नहीं देखा है, मेरी मम्मी से नहीं मिले हैं। और हाँ आप सभी के प्यारे गन्नू पिंगू से भी मिलवाऊँगी। <laughs> तो किस किस को मेरा मायका देखना, चलिए अपने मायके लेके चलती हूँ, सबको मिलाती हूँ। क्यों जा रही हूँ, क्यों नहीं, क्या बात है, वो मैं आपको शाम को वापस आने के बाद बताऊँगी। आरती का फ़ोन आ चुका है तो मैं फटाफट निकलती हूँ तो आप लोग भी मेरे साथ चलिए। और रास्ते में अच्छे से बताती जाऊँगी क्योंकि बहुत लोग मुझे जेवर की साइड से देखते हैं, पूछते हैं, दीदी, आपका मायका कहाँ है? तो आज मैं आपको बताऊँगी भी कहाँ पे है, किस तरीके मम्मी से भी मिलवाऊँगी। तो चलिए चलते हैं मेरे मायके।
तो आप लोगों का जैसे बताया ही है मैंने, मैं जा रही हूँ मायके तो आप लोग भी चलिए, यहाँ गाड़ी में थे हम लोग। आरती है मेरी छोटी वाली जो बहन है ना, ट्विंस जो चाची जी के बच्चे हैं तो वही है बानी, ये वाली बेटी है उनकी। अभी भाई को भी दिखाऊँगी। तो मैं उसको ये देखिए भाई, बहुत शैतान है, बहुत ज़्यादा बड़े वाले की बिल्कुल टू कॉपी है, उनको टू कॉपी है मतलब ऐसा ही है। और ये पहुँच गए थे हम नोएडा, ग्रेटर नोएडा। तो मैंने कि देखिए पूरी चारों तरफ़ बिल्डिंग ही बिल्डिंग बनी है। और ये टाइम हो रहा था इस टाइम पे सवा नौ के आसपास का, क्योंकि इतना कोहरा हो रहा था सुबह के टाइम में बहुत ज़्यादा। तो मैंने कि चलो थोड़ा सा ये दिखा देती हूँ, ये सूरजपुर के होते हुए हम पहुँच गए, अभी हाईवे पे चढ़ गए यानी कि यमुना एक्सप्रेस वे पे। तो वहीं से ही जाएँगे अपने गाँव के लिए। तो सब लोग पूछते रहते हैं, जो जेवर के आसपास के लोग हैं ना, बहुत लोग मेरा वीडियो देखते हैं। तो मैं आज आपको बता देती हूँ, कई बार हम जेवर से उतर के भी चले जाते हैं। यहाँ से देखिए, आज उतरे हैं हम टप्पल कट पे से नीचे, जो अलीगढ़ दिल्ली वाला हाईवे है, जो टप्पल का कट है, वहाँ से नीचे उतर के ये साइड में पूरे ढाबे वगैरह देखिए, पहले कुछ नहीं था, बना दिए हैं। उसके बाद पहुँच गए हम अपने गाँव। यहाँ पे ये हमारी ट्यूबवेल है, जहाँ खेत है हमारे। तो मैं आपको दिखा रही थी, गाँव के बिल्कुल जस्ट पास में ही है। यहाँ चाची जी और चाचा जी देवते नहवा रहे हैं। देवते नहवाने के लिए गए थे तो मैं भी साथ इन लोगों के चली गई थी खाली दिन दिन के लिए। अब आप सब लोग बोलोगे कि दीदी आप नहीं देवते नहवाते हो तो मैं आप लोगों को उससे पहले बता देती हूँ कि मैं देवते नहीं नहवाती हूँ और एंड में बताऊँगी। गन्नू लाया जल्दी आ।
काम काम
माम माम।
की काम। हेलो फ्रेंड्स कैसे आप सब? आप सब जीवन ठीक हो? ये देखिए बाबा मुझसे बंदूक दिलवा के लाए थे। बाय बाय
ओ।
हाँ?
तो दिखाया मैंने आपको गन्नू पिंकू से भी मिलवा दिया है। यहाँ पे पापा जी, चाचा जी, चाची सब लोग बैठे हुए थे, चाय नाश्ता हो गया, खाना पीना सब। उसके बाद में ये शाम के टाइम का है, साढ़े तीन चार बजे का। अब यहाँ हो रही है हमारी विदाई। तो यहाँ पे मम्मी है, ताई जी हैं, चाची हैं, ताई जी की बहू है मतलब वो है मेरी मम्मी, सारे मेंबर थे हम लोग। तो उनसे भी मिलवा दिया। उसके बाद पहुँच गए हम जट्टारी। जट्टारी होते हुए भी हम फिर से वही टप्पल कट से हाईवे के होते हुए भी घर आ जाएँगे शाम को, क्योंकि जल्दी ही निकल लिए थे, गाजियाबाद पहुँचना भी है, हमें दिए वगैरह लगाने हैं गाजियाबाद जा करके।
तो ये वाला जो गाजी वहाँ हाईवे पे उतरते हैं ना नोएडा में तो देखिए बहुत सुंदर सीन था। मैंने कि चलो आपको दिखा देती हूँ। और उसके बाद में ये रात में थोड़ा सा रोड का पहुँच गई हूँ अपने घर। तो यहाँ पे यीशु ने सारे दिए लगा के बाती वगैरह सब सेट करके रखी थी। तो अब हम मना रहे हैं दीपावली। चलिए दीपावली मना लेते हैं।
कुछ देर बातें कर लेती हूँ क्योंकि वीडियो में कहीं कहीं रह गई थी जो पूरी बात नहीं हो पाई थी। तो मैं आपको सबसे पहले तो यही बताऊँगी कि देवते घर जैसे सब पूछेंगे, दीदी आप नहीं नहवाते हो? तो मैं आपको बताऊँ, मैंने इसके पापा के बाद देवते नहवाने छोड़ दिए। कई बार क्या होता है कि जब तक हम अंदर से किसी चीज़ के लिए मन ना हो, वो काम नहीं करना चाहिए। मैं पहले देवते वगैरह नहवाना जो भी करती थी, सब करती थी, लेकिन इनके बाद में होता है ना कि अंदर से मेरा मन कुछ चीज़ों से हट गया था। पूजा भी नहीं करी मैंने, बहुत साल नहीं करी थी पूजा, बिल्कुल भी मंदिर में जोत बत्ती मैंने कई साल नहीं जलाई थी, लेकिन धीरे धीरे हुआ था कि <clears throat> मैं दोबारा से पूजा करके अपने लड्डू गोपाल जी नहवाने लगी हूँ। तो यही तरीका है कि आगे भी देवते वगैरह का मैं घर में सब करती हूँ, ऐसा नहीं है कि उनके नाम का जो देखो दीपावली है, सुबह अठावरी निकाली है, वो सब किया है मैंने, अमावस्या अमावस्या तो मैं हर महीने की करती हूँ, इनका खाना निकालती हूँ, तो वही मैंने आज भी किया है। लेकिन बस देवते नहवाने नहीं जाती हूँ, ऐसा नहीं इनके बाद मैं कई बार दीपावली पे ससुराल गई हूँ, लेकिन जाने के बावजूद भी मैं देवते नहवाने नहीं गई। मेरा अंदर से नहीं है, मेरी और उनके बीच में जो नाराज़गी है वो नहीं ख़त्म हुई है। जब होगी मैं ज़रूर नहवाऊंगी, इस वजह से मैं देवते नहवाने नहीं जा रही हूँ अभी। तो मैं नहीं गई, घर पे चाची जी जा रही थी तो उन्होंने बोला इस बार दीपावली यहीं नहीं, क्योंकि हम हर साल दीपावली घर मनाते हैं, यहाँ नहीं मनाती हूँ मैं, क्योंकि दो ही मेंबर हम रह जाते हैं, मम्मी बेटी, इसलिए ये रहता है कि वहाँ पे सब लोग हैं, भाभी बच्चे, तो अच्छा भी लगता है, तो मैं चली जाती थी। इस बार नहीं जा पाई क्योंकि ईशू का भी मन था, हम फिर मम्मी ने बोला कोई बात नहीं, उसका मन है तो तू उधर कर ले, और इस वजह से फिर यही हो गया कि चाची जा रही थी तो होता है ना थोड़ा सा मन, तो ईशू ने बोला मम्मी ऐसे नहीं जा रहा, चलो तुम दिन दिन के लिए चले जाओ। ईशू नहीं गई थी, इधर ही रुकी थी गाजियाबाद, मैं गई थी। और तबीयत थोड़ी सी ऐसी हो रही, पता है क्या हो रहा है, पॉल्यूशन की वजह से हल्की सी खांसी हो गई है, पहले नहीं थी बीच में, अब दोबारा से दवा वगैरह ले रही हूँ मैं, तो इस वजह से। और वीडियो में पता है जो दीपावली का है मेरा ब्लॉग कल आएगा आप लोगों के पास में, इसके आगे का, क्योंकि वीडियो बहुत लंबा भी हो जाता। और बस तैयारियां सारी हो गई हैं, पूजा वगैरह हमारी हो गई है, कैसे करिए कल आप लोगों को दिखाऊंगी। तो आज का वीडियो कैसा लगा है ज़रूर बताना। परिवार से मैंने <clears throat> बताया आप लोगों को कि एक तो दिन दिन के लिए गई थी, उसमें क्या था कि तीन घर, घर तो अपने ही है, मम्मी है, ताऊ जी हैं, चाचा जी हैं, सबकी भी मिलना है। फिर पड़ोस में मेरे <clears throat> जैसे होते हैं ना अपने ही होते हैं चाचा ताऊ, किसी के कोई दिक्कत हो रही थी, हारी बीमारी थोड़ा सा ज़्यादा नहीं है, थोड़े थोड़ी देर के लिए वहाँ पे भी मिलने के लिए जाना होता है। उस चक्कर में मैं पूरा सूट नहीं कर पाई, नेक्स्ट टाइम अच्छे से कराऊंगी। लेकिन फिर भी थोड़ा सा मम्मी को दिखा दिया, बच्चों को, गीता को नहीं दिखा पाई क्योंकि वो बहुत अकेली थी, काम में लगी हुई थी। जिस टाइम पे हम आए थे उसका काम सच बताऊँ तीन बजे तक ख़त्म हुआ, क्योंकि हम चले गए थे तो सबकी चाय पानी नाश्ते उन सब में भी फिर उसका टाइम रह गया। तो अब नेक्स्ट टाइम मैं आप लोगों को घर का अच्छे से दिखाऊंगी। बाकी गीता बच्चों से तो आप मिले हुए ही है, अब मिलवा भी दिया मैंने, मम्मी से भी मिलवा दिया है थोड़ा थोड़ा भागते दौड़ते से।
क्योंकि ज़्यादा वीडियो नहीं, ईसू जाते तो ये रहता है कि मैं अपना अपना कुछ काम में वो वीडियो बना लेती है फिर। लेकिन वहाँ क्या था कि मुझे ही जाके सबसे मिलना भी है, फिर वीडियो कौन बना इस चक्कर में तो कोई बात नहीं है। लेकिन मायका दिखा दिया, जट्टारी के जस्ट पास में पड़ता है, क्योंकि वहाँ के एरिया के लोग बहुत सारे देखते हैं। जेवर से भी चले जाते हैं हम लोग मेरे गाँव के लिए, टप्पल कट से उतर के जट्टारी होते मेरे यहाँ जट्टारी से पाँच किलोमीटर पड़ता है मेरा गाँव। नाम नहीं बता पाऊँगी यहाँ पे, क्योंकि आप लोगों को पता ही है, उतनी हमें इजाज़त नहीं है। तो कोई बात नहीं, चलिए आगे मिलूँगी। गन्नू ने वैसे कई बार अपनी भाषा में गन्नू बोलता है ना, उसमें उसने कई बार बताया भी है अपने, मेरे गाँव का नाम मतलब गन्नू का भी गाँव <laughs> मेरा भी है। तो वीडियो कैसा लगा है आप लोग ज़रूर बताना। I hope कि आपको पसंद आया होगा, ईशू की रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आई हो तो आज लाइक कर देना ईशू के लिए। मिलूँगी कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखना और हैप्पी दीपावली आप सभी को।